जगदलपूर बस्तर के घाट पदमूर में शिवानन्द आश्रम संचालित किया जा रहा है जिसमें बस्तर जिलिके नकसल प्रभाविशेत के बच्चे बहतर पढ़ाई कर रहे हैं शिवानन्द आश्रम का मकसद अनाद बच्चों को बहतर शिक्षा देकर उनका जीवन बहतर बनाना है आश्रम में सुबह होते ही सबसे पहले बच्चों को प्रार्थन कराई चाती है और इसके बच्चों का अच्छी शिक्षा दी जाती है साथ ही उन्हें बहतर भूचन भी दिया जाता है अभी साश्रम में तीस बच्चे शिक्षा ले रहे हैं और इसी को लेकर शिवानन्द आश्रम चला रहे हैं शिवा सदारंद से हमारे समभादा ता मनुज ने खास बातचीत की है देखे रिपोर्ट अभी जो बच्चे हैं किन-किन छेत्रों से हैं और कहां-कहां से जिनके माता पीता नहीं है तो आप उनके बारे में बता है यह बच्चे बस्तर संभाग के खासकर जैसे भीजापूर है सुकमा कॉंटा नाराइन पूर और बारसुर छेत्र के हैं यह आसपास के भी रहते हैं यहां से 15-20 किलोगेकर से तो यह संभाग के हर वर्ष दूर दराज की अंदर-अंदर के बच्चे हैं जो जिनके मापाप आसिक्षित हैं और जो गरीबी से जेल रहे हैं या बच्चे जो पड़ाई छोड़ दिये रहते हैं हर पड़कार से जिनको परिशानिया हैं वो यहां पढ़ते हैं वर्तमाल में प्राइमरी और मीडिल इस्कुल खोला गया या इस इस्कुल को चलाने के लिए हमें सिक्षक वगेरा हम अपने डहंग से रखते हैं कई बार बेड कालेज की और अपना पीजी चात्रवास के बच्चे भी आके यहां योगदान देते हैं लेकिन हमें इस्ता ही रूप से शिक्षक की आवशकता है और इसके लिए सबसे पहले हमें आर्थिक मदद काउसकता है इसके अलावा जो बच्चे नाइन से लेकर कालेज इस्तर के एक-दो एक-दो रहते हैं जो आसपास के सास की स्कोलों में जाके आध्यन करते हैं जिनको यहां पर निशुलक डहंग से आम लोग उनका भरन पोशन और शिक्षा दिक्षा यहां से आम लोग देते हैं संसकार के माध्यम से यहां से जो बच्चे पड़े लिखे जिनको आपने सिक्षा अच्छी सिक्षा संसकार दिया और आज किस मुकाम पर पहुँच चुके हैं जी आज वो बहुत अच्छे इस्तर में हैं क्योंकि सिमीत और आईसे परिस्तितियां के रहते हो भी बच्चे का जो यहां मेहनत किया उन्होंने एक तो उनका जीवन चैली में परिवर्तनाया है और एक अध्यात्मिक धंग से उनका जीवन में बदला होने के कारण वो बच इसके समय में हमें का सकता हूं दो चारल बच्चे लोंका जो जैसे भीजापूर में एक सुभास चंद्रा कुडियम है जो आराई पद में हैं और कुछ बच्चे हैं वहां पर कलेक्टेड में दो बच्चे और हैं बाबू हैं और अपने दंतेवड़ा जिल्ला में किशुर देश सेवा में लगे हो हैं जो सैनिक आदि बनके तो हर कार्य छेत्र में कार्य कर रहे हैं अब जब